अब मेरी बारी है। इस बार तू हारेगा टाइगर।
सब ठीक किया तुमने, बस एक बात भूल गए, जब तक टाइगर मरा नहीं तब तक टाइगर हारा नहीं।
दोस्तों, बीते रविवार यानी 12 नवंबर को खास दिवाली के मौके पर रिलीज हुई थी Tiger 3, जिसने सिनेमाघरों में अपने तीन दिन कंप्लीट कर लिए हैं और इस फिल्म को रिलीज हुए आज सिनेमाघरों में चौथा दिन चल रहा है। फिल्म के कलेक्शन में अभी तक तो कोई गिरावट देखने को नहीं मिली है और यह फिल्म box office पर एक बढ़िया कलेक्शन करके कई सारे रिकॉर्ड को अपने नाम भी कर लिया है। अपने पहले दिन के रिकॉर्ड तोड़ ओपनर लेने के बाद वहीं दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन में एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला। उसके बाद तीसरे दिन भी फिल्म की ग्रोथ काफ़ी अच्छी देखने को मिली और आज अपना चौथा दिन पर भी ये हाउसफुल बोर्ड के साथ चल रही है। यही होता है जब किसी सिनेमाघरों में अच्छी फिल्म आती है तो अच्छा कलेक्शन भी करती है। पहले मैं बताऊंगी Tiger 3 के तीन दिनों के इंडिया के अंदर कितना कलेक्शन किया और फिर बाद में बताऊंगी कि इसने पूरे वर्ल्ड वाइड में टोटल तीन दिनों के अंदर कितना कलेक्शन किया। साथ में हम ये भी बात करने वाले हैं कि आज यानी अपने चौथे दिन इंडिया से कितना कलेक्शन कर रही है और वर्ल्ड वाइड में कितना कलेक्शन कर रही है। मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी यह फिल्म एक स्पाई यूनिवर्स की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। इससे पहले भी हम स्पाई यूनिवर्स से पठान देख चुके हैं, जिसमें हमें सलमान खान का स्पेशल कैमियो देखने को मिला था। प्रोड्यूस किया है इस फिल्म को यश राज फिल्म के आदित्य चोपड़ा ने। लीड कास्ट की बात करें तो हमें Salman khan, kaitrina kaif और विलन के तौर पर imran Hashmi, वहीं शाहरुख खान और ऋतिक रोशन का इसमें एक्सटेंडेड कैमियो भी है। बजट की बात करें तो इस मूवी का बजट लगभग 320 करोड़ का है। फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म को लेकर बहुत बड़ा प्लान किया था रिलीज करने के लिए और टोटल इसे 9000 स्क्रीन पर वर्ल्ड वाइड रिलीज भी किया गया है। दिवाली का दिन था, फिर भी सलमान खान की Tiger 3 रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन करने में कामयाब रही और दिवाली के मौके पर सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म भी बनी। First day world wide collection इस मूवी का चौरानवे करोड़ का रहा। वहीं सेकेंड डे इंडिया से नेट कलेक्शन इसका 59 करोड़ का रहा। दो दिनों में ही इंडिया से नेट कलेक्शन इसका एक सौ तीन करोड़ पचास लाख का रहा। वहीं वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन एक सौ चौरासी करोड़ का रहा। और अपने तीसरे दिन जो कलेक्शन किया वो बयालीस करोड़ का किया। इसी के साथ तीन दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन इस मूवी का 145 करोड़ और अपने तीन ही दिनों में इंडिया ग्रॉस कलेक्शन एक सौ बहत्तर करोड़ का किया। ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो पचासी करोड़ का किया। अपने तीन ही दिनों में पूरे वर्ल्ड वाइड से दो सौ सत्तावन करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है। और इसी के साथ अपने तीसरे दिन इंडिया से नेट कलेक्शन 45 करोड़ 50 लाख का किया।
के साथ टाइगर।
चौथे दिन यानी आज का जो कलेक्शन है लगभग ये इंडिया से 25 से 28 करोड़ के बीच में करने वाली है। इसी के साथ इंडिया से नेट कलेक्शन अपने चार ही दिनों में 175 करोड़ के अप्रोक्स कर चुकी होगी। अगर वहीं बात करें वर्ल्ड वाइड की तो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 300 करोड़ के आंकड़े को पार कर चुका होगा। दोस्तों, ये मूवी आपने कौन सी सिटी से देखी है या नहीं देखी है या देखने वाले हैं, हमें कमेंट करें। और आपने अगर ये मूवी देख ली है तो ये मूवी आपको कैसी लगी कमेंट करें।